उन्नीस नंबर में विकास, विपिन और Vivek join into a partnership. कौन, क्या क्या नाम है? विकास, विपिन और विवेक। और विकास का पचास हजार कितने मंथ के लिए? छः मंथ। और विपिन का साठ हजार और विवेक का चालीस हजार। They earn rupees this. तो find the share of Vikas. बता, ये चार जीरो चार जीरो चार जीरो कैंसिल, तीस चौबीस बीस कटेगा, पंद्रह बारह दस। किसका निकालना है? विकास का। पंद्रह बटा सैंतीस इंटू चौदह आठ सौ चार सौ, पंद्रह चौका साठ, दो जीरो, आंसर छः हजार। अरे क्यों चिल्ला रही है तुम लोग? हाँ, पाँच हजार आ गया। देखो जी, सबका यही आया। आगे बढ़े। हम्म, हाँ, सब खत्म। इसलिए बोले उस पर भरोसा नहीं है। हाँ, वीडियो आ गया होगा। हाँ, वीडियो तो आ गया होगा। एबीसी ने एक चारागाह किराए पर लिया। ए के पास सात महीने के लिए दस बैल है, बी के पास पाँच महीने के लिए बारह और सी के पास तीन महीने के लिए पंद्रह। किराया सत्रह सौ पचास है, तो प्रत्येक को कितना किराया देना होगा? अब देखो ए बी सी, ए का कितना है? दस गुना सात, बी का बारह गुना पाँच, सी का पंद्रह गुना तीन। तो समय और बैल की संख्या दोनों दिया हुआ है, तो कटेगा।
सत्तर, साठ, पैंतालीस। क्या लग रहा है? पाँच से कटेगा। चौदह, बारह, नौ। किसका पूछ रहा है? प्रत्येक का। पहले वाले को तो चौदह, बारह, छब्बीस, नौ, पैंतीस, एक्स बराबर सत्रह सौ पचास। है चलो पहले वाले का चौदह बटा पैंतीस गुना सत्रह सौ पचास और दूसरे का बारह बटा पैंतीस गुना सत्रह सौ पचास। इतने ही पे पकड़ में आ जाना चाहिए। कितने बार में कट रहा है? पचास, सात सौ और ये छः सौ। ऐसे ही अगले वाले का ऑप्शन ए। अब होता है ना कि हम अकेले कोई भी फील्ड को रेंट पर नहीं ले सकते, तो तीन आदमी मिल के ले लिया। अब उसका बंटवारा कैसे होगा? तो किसका कितना गाय कितना महीना घास चर रही है, तो उस हिसाब से number of cows into month करके हम लोग निकाल सकते हैं। ठीक है, ये नहीं कि तीन आदमी मिल के लिए तो बराबर बराबर कर लो, नहीं, किसी के पास पाँच काउ होगा, किसी के पास पंद्रह होगा, किसी के पास बाईस होगा, तो जिसका जितना होगा उस रेशियो में किराया भी लगेगा। अगला क्वेश्चन, ए और बी क्रमशः बारह हजार और सोलह हजार का निवेश करते हैं। आठ महीने बाद सी भी है, ए बी सी, ए का कितना है जी? बारह हजार, बी का सोलह हजार और सी का पंद्रह हजार। आगे क्या कह रहा है? दो साल बाद, दो साल मतलब चौबीस महीना है इसका और इसका भी, ये आठ महीने बाद आया तो सोलह, दो वर्ष में चौबीस महीना, आ कोई आठ महीने बाद आया तो सोलह ही महीना रहेगा। अब बताओ ये तीन जीरो तीन जीरो तीन जीरो कटेगा? छः आठ पाँच कैसे कटेगा? आठ दूना सोलह, आठ तिया चौबीस, आठ तिया चौबीस, फिर देख रहे हैं तीन तीन पाँच, फिर कटेगा दो से, यानी बारह सोलह और दस, छ आठ पाँच। किसका पूछ रहा है? सी पाँच है, पाँच सी का, तो पाँच बेटा उन्नीस इंटू पैंतालीस हजार छः सौ, उन्नीस दुना अड़तीस, चौबीस सौ, चौबीस पच्चे एक सौ बीस, दो जीरो, यानी बारह हजार।
एक जीरो यहाँ कम है क्या? अच्छा नन ऑफ these भी था। चलो ठीक है, जब एक जीरो लगा दिए तो बारह हजार हो गया, तो आठ महीना तो है। तो, तो तुम लोग भी बना लो। देखो तो यहाँ बोर्ड पे तो आठ ही महीना है। वो फुल स्टॉप क्या जो पूर्ण विराम लिखा जाता है ना, वो सट गया होगा टाइपिंग में, और यहाँ फिर से ट्रांसलेट किए तो इसलिए यहाँ सही है। आगे बढ़े। सुरेश ने एक दुकान बारह हजार रुपये के निवेश किया और दिनेश चार महीना बाद सात हजार निवेश करके जुड़ गया एक वर्ष के अंत में। कौन कौन नाम है? सुरेश, दिनेश। सुरेश का कितना? बारह हजार। दिनेश का तो क्वेश्चन रिपीटेड लग रहा है। आफ्टर फोर मंथ ये आया और एक वर्ष यानी ये बारह महीना और ये आठ महीना, रेशियो कितना आया? अट्ठारह और सात का। तो दिनेश का पूछ रहा है सात बटा पच्चीस गुना तेरह हजार तीन सौ। उसमें हाँ सुरेश का पूछा था, इसमें दिनेश का पूछ रहा है, तो आंसर क्या होगा? नन ऑफ these. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। ए एक हजार रुपये के साथ एक व्यवसाय शुरू करता है, बी छः महीने बाद चार हजार के साथ उसके साथ जुड़ जाता है, सी केवल चार महीने के लिए पाँच हजार लगाता है। वर्ष के अंत में व्यवसाय में अट्ठाईस सौ रुपये का लाभ हुआ, तो लाभ कैसे बटेगा? समझ गए? ए का कितना पैसा है? एक हजार, बी का चार हजार, छः महीने बाद आया तो ए का एक हजार गुना बारह लिख दे और बी का चार हजार गुना छः और सी का ये चार ही महीने के लिए आया। तो बताओ तीन ज़ीरो तीन ज़ीरो और तीन ज़ीरो कैंसिल, आगे क्या होगा? ये बारह, ये चौबीस, बीस कटेगा, चार से तीन छ पाँच, छः पाँच ग्यारह तीन चौदह एक्स बराबर ऐसे लिख दे क्या, चौदह एक्स बराबर अट्ठाईस सौ, तो एक्स बराबर दो सौ। तो इसका पैसा क्या होगा? इसका होगा दो गुना तीन सौ यानी छः सौ, ये बारह सौ, ये एक हज़ार, क्योंकि ये है तीन एक्स। फिर से देखो तीन छः नौ पाँच चौदह एक्स बराबर अट्ठाईस सौ, एक्स बराबर दो सौ, तो ये तीन एक्स है तो तीन गुना दो सौ, ये छः गुना दो सौ और ये पाँच गुना दो सौ। अगला क्वेश्चन चौबीस, एबीसी एक कंपनी का भागीदार है, एक विशेष वर्ष के दौरान ए को लाभ का एक तिहाई, ए को कितना मिल रहा है? एक तिहाई, बी को एक चौथाई और सी को शेष पाँच हजार, इसको पाँच हजार, लेकिन फ्रैक्शन में ये भी क्या होगा, तो एक में से एक बटा तीन और एक बटा चार घटा दो, कितना आएगा? पाँच बटा बारह, यानी यहाँ लिख देंगे पाँच बटा बारह। समय नहीं दिया, एलसीएम बारह, तीन से ये चार, चार से तीन और ये पाँच। ध्यान देना ये पाँच बराबर पाँच हजार दिया हुआ है, सी का पाँच एक्स बराबर पाँच हजार, तो ए को कितना मिला? ए को तो चार एक्स है यानी चार हजार। जब फ्रैक्शन की बात की जाए तो रेस्ट या शेष का अर्थ क्या होता है? एक में से घटाया जाता है। कितने में से? क्योंकि पार्ट टोटल एक होता है, कुल भाग एक।
क्लियर है? पच्चीस नंबर, विनय ने सत्तर हजार का निवेश करके एक व्यवसाय शुरू किया। छः महीने बाद अशोक दस हजार नहीं एक लाख पाँच हजार के साथ जुड़ गया और अगले छः महीने बाद सुनील एक दशमलव चार लाख के साथ जुड़ गए, तो वर्ष के अंत में अर्जित लाभ की राशि को विनय, अशोक और सुनील के बीच किस अनुपात में बांटा जाएगा? पहला कौन है? विनय। विनय कितना है? सत्तर हजार। ये तो पूरा बारह महीने के लिए। अगला कौन है? अशोक। कितना लगाया? एक लाख पाँच हजार, छः महीने बाद यानी छः महीने के लिए। तीसरा कौन है? सुनील। कितना लगाया? एक लाख चार हजार, एक लाख चालीस हजार। ये अगले छः महीना, तो अग, अ, नहीं छः महीने, इसके छः महीने बाद, तो इसके छः महीने बाद तब तो पैसा बिजनेस तो खत्म हो गया था। फिर से सुनो, एक साल ये रहा बारह महीने के लिए, ये जब शुरू किया उसके छः महीने बाद ये आया, तो इसके लिए छः महीना बच गया। और ये क्या करा उसके भी छः महीने बाद, तो छः छः बारह महीना बीत गया, तब तो समय है ही नहीं। आज तो बंटवारा था, आज तुम पैसा लेके दौड़ के आए, सर मेरा भी लगा दीजिए। अरे तुम्हारा कैसे लगा दे, आज तो बिजनेस खत्म हो गया। फायदा नहीं होगा कि ये क्वेश्चन गलत हो गया, आंसर होता कांट बी डिटरमाइन। तो आज का क्लास हम यही रोकते हैं।